जय हिंद साथियों। तो अगर आप भी CRPF HCM ASI का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं या फिर एग्ज़ाम देकर आए हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम इसके एग्ज़ाम एनालिसिस के बारे में बात करेंगे। हर एक सेक्शन का अलग अलग बात करेंगे कि कितना सेफ अटेम्प्ट इस बार हो सकता है, क्योंकि अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो बहुत सारे कैंडिडेट क्या होता है कि वो तुक्के लगा के चले आते हैं, वो सोचते हैं कि मेरिट हाई जाएगा, तो आपको उससे बचना है क्योंकि मेरिट इस बार हाई नहीं जाएगी। एग्ज़ाम का ओवरऑल रिव्यू के बारे में बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखेगा। एंड चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा, सभी इंपॉर्टेंट अपडेट मिल जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं इसके हर एक सेक्शन का अलग अलग बात करेंगे। देखिए एग्जाम की टोटल बात करें तो टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, हंड्रेड मार्क का होगा और चार सेक्शन में आपका एग्जाम होगा। पहले आपका आएगा हिंदी। अब यहाँ पर देखिए जो आपके एग्जाम में आता है, पहले हिंदी आता है, उसके बाद जीएस आता है, फिर रीजनिंग आता है, उसके बाद मैथमेटिक्स आता है। तो यहाँ पर क्या होता है कि आपको एक सेक्शन देने के बाद उसे सबमिट करना होगा। तो इस बार सीआरपीएफ में ये अलग से रूल है, एसएससी जीडी में ऐसा नहीं होता था, आप जब चाहे हर एक सेक्शन को कर सकते थे, किंतु इसमें सबसे पहले जो आएगा वही करना पड़ेगा, उसे आपको सबमिट करना पड़ेगा तो ही आप आगे जा सकते हैं, किंतु हाँ बाद में आप बैक आ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके एग्जाम में हिंदी आ रहा है, रीजनिंग आ रहा है, मैथमेटिक्स आ रहा है एंड जीके जीएस आ रहा है। इसमें जनरल एप्टीट्यूड नहीं आ रहा है, जो क्लरिकल एप्टीट्यूड था वो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, यहाँ पर जीएस ही पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए हर एक सेक्शन की बात करें, यहाँ पर हमने तीन भागों में बांटा है। पहला नॉर्मल कि हर एक कैंडिडेट कितना कर रहा है और एवरेज आप कितना कर सकते हैं और टॉपर कैंडिडेट कितना कर पा रहे हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पर हिंदी की बात करें तो टोटल 25 क्वेश्चन आएंगे। नॉर्मल यहाँ पर 19 क्वेश्चन सभी कर जा रहे हैं क्योंकि ज़्यादा टफ हिंदी नहीं पूछी जा रही है। उसके बाद यहाँ पर एवरेज कैंडिडेट अगर आपने थोड़ी बहुत स्टडी की है, एसएससी जीडी के लिए भी तैयारी की है तो आप 21 क्वेश्चन कर जाएंगे। और यहाँ पर अगर आपकी हिंदी और थोड़ी सी अच्छी है तो आप यहाँ पर 23 या फिर 25 क्वेश्चन पूरे कर जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग सबसे ईजी आ रही है, हर एक सेक्शन से ईजी रीजनिंग ही है। तो रीजनिंग में यहाँ पर ओवरऑल सभी 20 क्वेश्चन कर पा रहे हैं और अगर आपकी रीजनिंग थोड़ी सी अच्छी है तो आप यहाँ पर 22 या फिर 23 क्वेश्चन बना पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर जो टॉपर कैंडिडेट है, अगर आपकी रीजनिंग अच्छी है तो आप यहाँ पर पूरे क्वेश्चन कर पाएंगे 25 के 25। उसके बाद यहाँ पर बात करें मैथमेटिक्स, तो सबसे टफ जो आ रहा है वो मैथमेटिक्स ही आ रहा है। जीके जीएस से भी टफ इस बार मैथमेटिक्स आ रहा है क्योंकि हर एक क्वेश्चन कैलकुलेटिव है। आप कर तो जाएंगे, अगर आपको टाइम मिलेगा आप कर तो जाएंगे क्योंकि कंसेप्ट वही रहेगा, किंतु हर एक क्वेश्चन कैलकुलेटिव पूछा जा रहा है, अर्थात हर एक क्वेश्चन में यहाँ पर पॉइंट देगा और वो कटेगा ही नहीं। तो यहाँ पर हर एक क्वेश्चन कैलकुलेटिव आ रहा है क्योंकि उन्होंने क्या सोचा कि टाइम इस पर ज़्यादा दिया है तो कुछ ज़्यादा ही कैलकुलेटिव सीआरपीएफ ने बना दिया है। तो इससे बहुत सारे कैंडिडेट को प्रॉब्लम आ रही है। सबसे ज़्यादा टफ कहें तो मैथमेटिक्स ही है।
तो मैथमेटिक्स का बहुत बड़ा रोल रहेगा। तो यहाँ पर देखिए नॉर्मल जो कैंडिडेट कर पा रहे हैं वो 10 से 12 क्वेश्चन ही कर पा रहे हैं, और जिन्होंने पढ़ाई की है, जिन्होंने स्टडी की है अच्छी खासी, वो भी 19 से 20 क्वेश्चन ही कर पा रहे हैं। यहाँ पर क्योंकि टाइम नहीं बच रहा है और हर एक क्वेश्चन कैलकुलेटिव है, वहाँ पर क्वेश्चन घुमा के पूछे जा रहे हैं। जिस तरीके से एसएससी में जीडी में पूछा जाता था नॉर्मल, उस तरीके के क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं। तो सबसे ज़्यादा जो परेशान कर रहा है वो मैथमेटिक्स ही परेशान कर रहा है। एक तरीके से हम कहें तो सीएचएसएल या फिर सीजीएल लेवल का मैथ पूछा जा रहा है। उसके बाद देखिए जो टॉपर कैंडिडेट है वो भी 20 क्वेश्चन ही बना पाएगा, 20 से 22 क्वेश्चन टॉपर कैंडिडेट भी बना पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर जीके जीएस की बात करें तो जीके जीएस नॉर्मल आ रही है, किंतु आपको पता होगा कि जीके जीएस हर कोई पूरा नहीं कर पाता है। तो नॉर्मल यहाँ पर आप 8 से 10 क्वेश्चन बना पाएंगे, और अगर आपने थोड़ी बहुत जीके जीएस पढ़ी है तो यहाँ पर आप 12 से 14 या फिर 15 क्वेश्चन बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर अगर आपके जीके जो टॉपर कैंडिडेट है, अगर आपकी जीके बहुत अच्छी है तो यहाँ पर आप 18 प्लस क्वेश्चन बना पाएंगे। तो यहाँ पर हर एक सेक्शन का हमने आपको बता दिया कि कितना क्वेश्चन आप इजीली कर पाएंगे, एंड थोड़ा सा अगर आपने स्टडी की है, थोड़ा बहुत एफर्ट उस पर किया है, तो यहाँ पर आप जो है इतना एवरेज बना पाएंगे और टॉपर कैंडिडेट इतना बना पा रहे हैं। तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर टफ जो है वो मैथमेटिक्स है। तो ओवरऑल यहाँ पर हम पेपर के लेवल की बात करें तो पेपर जो आ रहा है वो इजी तो बिल्कुल नहीं आ रहा है। पेपर जो आ रहा है वो मॉडरेट टू टफ आ रहा है, मॉडरेट टू हार्ड हम कह सकते हैं, किंतु इजी बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करें जो सेफ अटेम्प्ट आपके लिए होगा तो यहाँ पर नॉर्मल देख सकते हैं आप 65 कर पाएंगे, और यहाँ पर 75 क्वेश्चन अगर आप कर पा रहे हैं, औसतन 75 क्वेश्चन कर पा रहे हैं, तो ये आपके लिए सेफ अटेम्प्ट होगा। तो 75 क्वेश्चन अगर आपके बन रहे हैं तो आप ज़्यादा तुक्का ना मारिएगा, क्योंकि कट ऑफ इस बार कम ही जाएगा। तो यहाँ पर हम कट ऑफ की बात करें, जो कट ऑफ जा सकता है, ये हमने 75 बताया कि 75 फाइनल कट ऑफ जाएगा जनरल कैंडिडेट का। तो अगर आप 75 कर पा रहे हैं तो आपके लिए एक सेफ अटेम्प्ट होगा। और यहाँ पर जो टाइपिंग के लिए कट ऑफ जाएगा वो तो कम ही जाएगा, वो हो सकता है कि यहाँ पर पैंसठ से अड़सठ के बीच टाइपिंग का कट ऑफ जाए, किंतु यहाँ पर आपको final selection लेना है तो 75 क्वेश्चन आपको करना ही पड़ेगा। तो 75 क्वेश्चन इस बार फाइनल safe score होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बाकी ये जो कर रहे हैं 80 से 85, ये बहुत ही कम कैंडिडेट कर रहे हैं और हो सकता है कि ये टाइपिंग में भी बाहर हों, तो इसलिए यहाँ पर अगर आप 75 कर पा रहे हैं तो आपका बहुत ही अच्छा स्कोर माना जाएगा। चलिए बाकी कोई डाउट है कमेंट कर दीजिएगा, आपने कितने क्वेश्चन करें आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और आपका एग्जाम कब है वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।